नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं ABC INDIA, मैं आपका दोस्त Amit Bhobhia. तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे sabudana की खेती के बारे में। जी हाँ, sabudana को उगाया कैसे जाता है, उसके बाद में sabudana को तैयार कैसे किया जाता है, पूरा का पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और आप लोगों से एक बात जरूर बता दूं कि पूरे भारत में, या यूं कहूं कि लगभग धरती के हर एक एरिया में sabudana को उगाना पॉसिबल है। तो आप जो sabudana घर पर इस्तेमाल करते हैं वो कृपया अपने ही बगीचे में उगाएं, अपने ही खेत में उगाएं और उसी का इस्तेमाल करें, क्योंकि वो ऑर्गेनिक भी होगा और बिना पॉलिश वाला होगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आपको क्या करना है, जिस भी जगह पे उगा रहे हैं उस जगह को अच्छे से जोत लेना है। जोतने के पश्चात आपको कुछ ऐसे बेड बना लेने हैं, बेड कहें या मेड़े कहें, थोड़ी जमीन से लगभग एक फीट ऊंची हो, ऐसी मेड़े आपको बना लेनी है। इसके बाद में आपको क्या करना है, एक प्लांट होता है जिसका नाम होता है टापो, Tapioca plant. इस प्लांट की जो डंडी होती है वो ले लेनी है और उन डंडियों को आपको तीन-तीन फीट की दूरी से जो बेड बनाएंगे वो भी, अ, लाइन से लाइन की दूरी तीन फीट और पौधे से पौधे की दूरी तीन फीट, इस हिसाब से जैसे गन्ना लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही अंदाज में आपको इन, इनको लगा देना है। और फिर यही डंडियां जो हैं इन्हीं में से एक पौधा निकलेगा और वो पौधा कुछ ऐसा होगा, और जब वो पौधा आठ महीने का हो जाएगा तब आप उसे हार्वेस्ट कर सकते हैं। अब इन डंडियों को लगाना कब है? वैसे सबसे बेस्ट टाइम होता है इसका दिसंबर का महीना, लेकिन आप इसे अगर और किसी भी महीने में लगाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, कभी भी आप जो sabudana का प्लांट होता है इसे लगा सकते हैं। आठ महीने से बारह महीने के बीच में जब आपका दिल करे, जब फसल आठ महीने की हो जाए तब से लेके बारह महीने की हो तब तक जब आपका दिल करे आप फसल को हार्वेस्ट करेंगे। हार्वेस्ट कैसे करना है, जो पौधे बड़े-बड़े हो जाएंगे तो पौधों को ऊपर से काट देना है। काटने के बाद जड़ को निकाल लेना है, कुछ ऐसी जड़ निकलेगी। इस जड़ के, जड़ को निकालने के तुरंत बाद आपको इसकी प्रोसेसिंग करनी है sabudana बनाने के लिए। लेकिन एक बात का फसल के दौरान आपको ध्यान रखना है, ये जंगली पौधा है, इसको किसी भी प्रकार की कोई खाद नहीं देनी। ये पौधा जो है इसको आप हर प्रकार की जलवायु में उगा सकते हैं, शर्त एक है कि जड़ के पास पानी नहीं रुकना चाहिए, क्योंकि जड़ के पास पानी रुकेगा तो ये जड़ वाला ही फ्रूट है, तो वहां पर वो जड़ गल सकती है। बस इतना ध्यान रखिएगा। जंगली पौधा है, कोई दिक्कत नहीं आती इसको, किसी भी मिट्टी में उगा लीजिए। इसीलिए हम इसको बेड पे उगाते हैं ताकि पानी जो है वो जड़ों के पास में ना लगे।
इसके बाद में जब हम इसे हार्वेस्ट कर लेंगे तो हार्वेस्ट करने के बाद तुरंत आपको इसे धोना है अच्छे से। धोने के बाद आपको इसके ऊपर के छिलके को उतार लेना है, फिर ये कुछ अरबी जैसा निकल जाएगा। फिर इसे अच्छे से और धोना है। छिलका जो है ऊपर का वो इसके ऊपर रहना नहीं चाहिए क्योंकि उसके अंदर पॉइजन होता है, ऐसा बताया जाता है। उसके बाद में आपको जो अरबी जैसे निकल जाएंगे इन्हें अच्छे से मैश कर लेना है, अच्छे से इनका चूरा बना लेना है, या यूं कहें कि अच्छे से पीस लेना है इनको। पीसने के बाद ये कुछ लुगदी जैसा बन जाएगा, तो उस लुगदी को आपको कपड़े के अंदर डालना है और जैसे हम पनीर को डालते हैं बिल्कुल वैसे डालना है और उसके ऊपर भारी वजन दे देना, काफी भार दे देना है, जिससे क्या होगा इस लुगदी के अंदर जितना पानी होगा सब निकल जाएगा और अकेला जो साबूदाने का पाउडर है वो आपके पास बच जाएगा। फिर आपको क्या करना है, 10 से 12 घंटे बाद उस पाउडर को लेना है और जो इतने बड़े ठेले ठेले बन जाएंगे, फिर उनको आपको जो है कन्वर्ट करना है छोटे-छोटे दानों में। तो आप उसके लिए कोई भी जाली का इस्तेमाल करेंगे। हल्का गीला करने के बाद इसे जो है उसी पाउडर को हल्का सा गीला करना है और उसके बाद जाली के अंदर से निकालना है। जब आप जाली के अंदर से निकालेंगे तो ये एक शेप ले लेगा और शेप कौन सी लेगा, ये मोती जैसी शेप ले लेगा। ये अगर आप चोर्स में से निकालेंगे तो चोर्स हो जाएगा, तो आपका साबूदाना जो है वो तैयार हो जाएगा। फैक्ट्री वालों के पास क्या होता है कि फैक्ट्री वाले क्या करते हैं, इसको जब साबूदाने को तैयार करते हैं उसके बाद इसके ऊपर पॉलिश करते हैं ताकि इसके ऊपर चमक आ जाए। लेकिन आप लोगों को पॉलिश करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि आपको तो घर पे खाना है। अगर बेचना है तो आपको भी पॉलिश वगैरह करनी पड़ेगी। और इसका जो साबूदाना तैयार करने का तरीका जो है वो केवल मात्र इसी प्लांट से नहीं है, इसको कुछ और पौधों से भी तैयार किया जाता है जिनके अंदर भारी मात्रा में स्टार्च होता है। तो ये मत समझिएगा कभी कि ये मोती जो हैं, ये दाने जो हैं साबूदाने के बीज, ये मतलब किसी पौधे से मिलते हैं, इनको बाद में तैयार किया जाता है। खैर, देखते रहिए ABC INDIA, आपकी आवाज़ आपका विश्वास।